दोस्तों SSC gd 2018 की जो वैकेंसी है उसको लेकर बहुत ही ज़रूरी Update है, ठीक है, बहुत अच्छी जानकारी है, आप लोग इससे खुश हो जाएंगे। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है एसएससी, ठीक है, इसमें एसएससी की सारी वैकेंसियों के बारे में बहुत सारी जानकारी दी हुई है और ssc gd 2018 को लेकर बहुत अच्छी चीज़ इसमें दी हुई है। पुरानी भर्ती परीक्षाओं से करीब नब्बे हज़ार युवाओं को मिलेगी नौकरी। देखिए मैं दिखा देता हूँ, ये देखिए नब्बे हज़ार युवाओं को मिलेगी नौकरी, यहाँ पर ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है। अब इसमें ये नब्बे हज़ार में और भी वैकेंसी है, जैसे सी एच एस एल भी है, लेकिन ssc gd के लिए स्पेशल बहुत अच्छी चीज़ है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। हम यहाँ पर पढ़ते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, पूरा पढ़ते हैं बहुत अच्छे से। कर्मचारी चयन आयोग लंबित परीक्षाओं के परिणाम जारी कर बड़ी संख्या में बेरोजगारों को रोजगार देने की तैयारी में है। आयोग की ओर से आने वाले दिनों में चार बड़ी भर्ती के परिणाम जारी करने के बाद करीब नब्बे हज़ार युवाओं को नौकरी मिल सकती है। देखिए, चार बड़ी भर्तियों के परिणाम आने वाले दिनों में जारी होने वाले हैं। केंद्रीय सुरक्षा बलों के लिए कांस्टेबल जीडी परीक्षा 2018 के अलावा सीजीएल, सीएचएसएल, जेई एवं जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर परीक्षा परिणाम को अंतिम रूप दिया जा रहा है। मतलब आप देखिए, ये जो वैकेंसी है इनका अंतिम परिणाम बहुत जल्दी आने वाला है, ठीक है। ये एक खुशखबरी हो गई। अब दूसरी खुशखबरी और है, ठीक है, इसको देखेंगे तो इसको हम देखते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है सबसे पहले कर्मचारी चयन आयोग की ओर से केंद्रीय सुरक्षा बल कांस्टेबल जीडी भर्ती का परीक्षा परिणाम जल्द आने के आसार हैं। मतलब सीटीजीडी जो हमारी ssc gd की परीक्षा है, इसके परिणाम पहले आने की तैयारी की जा रही है, ठीक है। एक और ये खुशखबरी हो गई। अब दूसरी और खुशखबरी सुनेंगे हम, ठीक है। इसको हम आगे बढ़ाएंगे। आयोग से जुड़े अधिकारियों के मुताबिक मेडिकल परीक्षण के बाद रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। मेडिकल परीक्षण आपको पता है कि नवंबर तक आपका होना है, तो नवंबर के बाद आपका जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा। कांस्टेबल परीक्षा 2018 के अंतिम चरण में मेडिकल परीक्षा परीक्षण चल रहा है। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है मेडिकल परीक्षण चल रहा है और पूरा होते ही अंतिम परीक्षा परिणाम जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। एक खुशखबरी ये हो गई कि आपका रिजल्ट आने के आसार बहुत ही ज़्यादा जल्दी हैं, ठीक है। एक और खुशखबरी और बाकी है। अकेले इस भर्ती से ही लगभग सत्तर हज़ार बेरोजगारों को नौकरी मिलेगी। इसमें लिखा हुआ है कि ssc gd की जो अकेले भर्ती है इससे लगभग सत्तर हज़ार लोगों को नौकरी मिलेगी। अब देखिए पोस्ट तो दोस्तों साठ हज़ार के करीब है, ठीक है, इसने सत्तर हज़ार लिखा है। क्या दस हज़ार पोस्ट बढ़ने वाली हैं? ठीक है, एक ये क्वेश्चन बनाए रखना, इसका जवाब आपको मिलेगा। इसके अलावा आयोग की ओर से जेई परीक्षा का अंतिम परिणाम जारी करने की तैयारी है। एसएससी ने जेई परीक्षा के चयन चयनितों के दस्तावेज का वेरिफिकेशन पूरा कर लिया है। जेई भर्ती परीक्षा परिणाम आने के बाद लगभग 1500 बेरोजगारों को नौकरी मिलेगी। आयोग की ओर से जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर परीक्षा का भी परिणाम जल्द जारी किया जा सकता है। इस परीक्षा में लगभग लगभग सौ पद शामिल हैं। ऐसे में युवाओं का इंतजार अब खत्म होगा।
यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सी सी एच एस एल दो हज़ार अठारह स्किल टेस्ट छब्बीस नवंबर को, इसके बारे में यहाँ पर बताया हुआ है, तो इसको हम नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। हम आते हैं SSC GD पे। यहाँ पे ये जो SSC gd का लिखा हुआ है कि इस अकेली भर्ती से सत्तर हज़ार लोगों का जो है सिलेक्शन होने वाला है। अब मुझे बताइए दोस्तों, साठ हज़ार जो है हमारी वैकेंसी है, साठ हज़ार के आसपास, ठीक है। तो सत्तर हज़ार क्या दस हज़ार वैकेंसी जो है बढ़ने वाली हैं, ठीक है, ऐसा इसमें आया हुआ है। इसके मुताबिक तो दस हज़ार वैकेंसी बढ़ने वाली है। लेकिन अब एक चीज़ और ध्यान रखिए, इसको लेकर दोस्तों ये जो सत्तर हज़ार लिखा हुआ है, इसको लेकर अभी ऑफिशियल नोटिस नहीं है, सीआरपीएफ में भी नहीं है, ठीक है, और ना ही एसएससी में है, एसएससी में भी नहीं है और सीआरपीएफ में भी नहीं है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों, मैं आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, मेरी प्लीज़ एक रिक्वेस्ट मानिएगा, इसमें भला आप लोगों का ही है, ठीक है, मेरा कुछ नहीं होना है, आप लोगों का ही भला है। देखिए ट्विटर पर जाइएगा, कहीं और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, और सिर्फ और सिर्फ दोस्तों एसएससी को ये चीज़ आप टैग करिए, एसएससी, एसएससी को टैग करिए, अमित शाह जी को टैग करिए, ठीक है, और जो हमारे खेल मंत्री हैं उनको भी टैग करना, ठीक है। वो क्यों ज़रूरी है? क्योंकि वो भी डिफेंस से जुड़े हुए हैं, मैंने उनकी आईडी चेक करी थी, वो भी आईटीबीपी के सेंटर्स, सीआरपीएफ के सेंटर्स, आर्मी के सेंटर्स जाते रहते हैं, ठीक है, तो उन्हें भी आप कर सकते हैं। और नहीं तो सबसे अच्छा है आप जो है ट्वीट करिए किसको, एसएससी को। और दोस्तों सीआरपीएफ को करने से क्यों मतलब नहीं है, मैं बताता हूँ। सीआरपीएफ को दोस्तों आप कॉल करते हैं तो उससे यही इन्फॉर्मेशन मिलती है, और जो इनको जो टेंडर मिला हुआ है वो सिर्फ फिजिकल और मेडिकल का था, लेकिन जो एसएससी है वही आपका फाइनल मेरिट देगा, वही आपकी वैकेंसी को इंक्रीज़ कर सकता है। इसमें दो लोग इन्वॉल्व होंगे वैकेंसी को इंक्रीज़ करने में, एक तो एसएससी वैकेंसी इंक्रीज़ करने के लिए रिक्वेस्ट कर सकता है किसको, आ, जो अपने डिफेंस मिनिस्टर हैं या फिर जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है उसको, कि यदि वैकेंसी खाली है तो आप हमारे पास भेज दिए, हम उसको एक्सेप्ट कर लेंगे, इसी वैकेंसी में डाल देंगे, ठीक है। तो इसके लिए आपको दो लोगों को, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को भी टैग करना है, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को टैग करो, अमित शाह जी को टैग करो, ठीक है, राजनाथ सिंह जी को, डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी को भी टैग करो। तो इन लोगों को, आप लोगों को सबको एक साथ ही एक ही पोस्ट में सारे लोगों को टैग करना है और ट्वीट करना है, ठीक है। ये करिएगा दोस्तों, इससे फ़ायदा आपका ही होना है। दोस्तों ये देखिए ऑफिशियल नहीं आया है, हुआ है, इसमें अनऑफिशियल दिया हुआ है, लेकिन ऑफिशियल आ सकता है। आपके पास कुछ ही समय है, तो उंगलियों का आप ये जो यूज़ करते हैं ना फालतू मोबाइल में, कम से कम सही जगह यूज़ करिए जिससे आपका फ्यूचर बन जाए। मेरी एक रिक्वेस्ट ज़रूर मानिएगा प्लीज़, आपके थोड़े से ट्वीट आपकी खुद की मदद कर सकते हैं, मेरी इसमें कोई मदद भी नहीं होनी है। वीडियो को शेयर कर देना, लाइक आइक करना हो तो करना, नहीं तो मत करना, लेकिन शेयर कर देना ताकि आपके जो दोस्त हैं, भाई लोग हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ को फैला दें, उनके पास जानकारी पहुँचे और इस चीज़ को आगे बढ़ाएँ। इस चीज़ से अभी खुश मत होना, ये जो लिखा हुआ है ना, इससे अभी खुश होने की ज़रूरत नहीं है। ये जिस दिन ऑफिशियल आ गया उस दिन आपको रुकना है, ठीक है, तब तक नहीं रुकना दोस्तों। ऑफिशियल मायने रखता है, यहाँ मायने नहीं रखेगा, ठीक है। इसलिए ये आया हुआ है, इसको आगे बढ़ाओ, ठीक है, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, ज़्यादा से ज़्यादा आप जाकर ट्विटर पे हल्ला बोलें, ट्विटर पे ट्वीट मचाएं, सिर्फ और सिर्फ SSC GD को लेकर कि सर हमसे अच्छे से आप अच्छे से बोलिएगा, ठीक है, ऐसे दबाव मत बनाइएगा जी कि आप ज़बरदस्ती करिए हमारा करियर ख़राब हो जाएगा, ऐसे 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 करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अच्छे से रिक्वेस्ट करके आप उन्हें बोलिएगा कि सर प्लीज़ हम लोग की एज कंप्लीट हो जाएगी, हम लोग दोबारा से SSC GD के एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे, हम लोग जवान बनना चाहते हैं, इस देश की सेवा करना चाहते हैं, अच्छे नागरिक हैं। इस हिसाब से आप अच्छे से उनसे रिक्वेस्ट करेंगे दोस्तों, तो अच्छे से करेंगे तो शायद उसे सुना जा सकता है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ अच्छे से करिएगा सारी चीज़ें, फालतू बातें मत करिएगा। और ठीक है, वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।